One welcome to my channel Aim Education. Friends, जो क्वेश्चन आंसर आज मैं एक्सप्लेन करूंगी वो है BA first year English prose skill से लिए गए हैं वो क्वेश्चन आंसर और फर्स्ट सेमेस्टर है ये। चैप्टर का नेम है The Lost Child, इसे लिखा है Mulk Raj Anand ने। हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है write the main characters of the story The Lost Child and main value point. इस कहानी के जो मेन कैरेक्टर हैं उसके बारे में उनके बारे में बताइए और जो इसका वैल्यू पॉइंट है इस स्टोरी का उसके बारे में बताइए। हमारा जो फर्स्ट कैरेक्टर है वो है The Lost Child, खोया हुआ बच्चा। The child was excited as he was to a fair with his parents. He was fascinated by many things like toys, many sweets and garland etcetera. जो बच्चा है वो बहुत एक्साइटेड है, मेले में जा रहा है क्योंकि वो अपने पेरेंट्स के साथ, और वो जब मेले में जाता है वो आकर्षित हो जाता है बहुत सारी चीज़ों को देखकर, क्योंकि मेले में उसे बहुत सारी चीज़ें दिखाई देती हैं जैसे कि toys, many sweets and garland etcetera. In the fair he ask his parents to buy something for him, but they refuse. He want he was an obedient child as he could see the refusal for his demand on his parents' face. जब बच्चा उन चीज़ों को ख़रीदने के लिए कहता है अपने माता पिता से तो उसके जो पेरेंट्स होते हैं वो रिफ्यूज़ कर देते हैं, मना कर देते हैं, बच्चे को वो नहीं दिलाते हैं वो चीज़ों को। और बच्चा एक आज्ञाकारी बच्चा है वो, और वो जैसे देखता है कि जो भी मैं डिमांड करूँगा मेरे माता पिता इसे रिफ्यूज़ल कर देंगे, रिफ्यूज़ कर देंगे, तो वो माता पिता के फेस को देखकर ही आगे चलने लगता है। He wanted to enjoy the round about, वो इंजॉय करना चाहता है राउंड अबाउट पर, झूले पर वो झूलना चाहता है। But he move back to request his parents for it, लेकिन वो पहले ही अपने माता पिता की तरफ देखकर और आगे की तरफ मूव हो जाता है वो। He found his parents nowhere, अब वो जैसे जा रहा था वो दे, देखता है कि वो उसके माता पिता वहाँ पर नहीं है, वो शायद रास्ता खो गया है। His face was con convulsed with fear and tear rolled down from his eyes. जब वो देखता है पीछे घूमकर कि मेरे माता पिता तो है ही नहीं, वो कांपने लगता है डर की डर से। And tear roll down from his eyes, और आंसू बहने लगते हैं उसकी आंखों से। A man from the crowd heard his cries and try to try to console him by offering different thing. तभी वो जब बहुत रोता रहता है तो एक ओल्ड मैन होता है, अननोन पर्सन, जिसे वो बच्चा भी नहीं जानता है, वो भीड़ में से उसकी आवाज़ सुनता है और उसको देखता है तो वो जल्दी से आता है उसको सांत्वना देता है और सारी चीज़ें दिलाने का ऑफ़र करता है कि ये ले लो जो बच्चा पहले चाहता था, which previously he wanted, जो बच्चा पहले चाहता था। The fear is so predominant that the child did not show any interest in these thing. He was so innocent that he only wanted his parents. बच्चा, बच्चे का डर जो है इतना प्रबल हो गया है कि बच्चा किसी भी चीज़ में इंटरेस्ट नहीं रख रहा है। बच्चा बहुत इनोसेंट है। That he only wanted his parents. बच्चा केवल अब अपने माता पिता को चाहता है, बच्चे को अब कोई चीज़ ऐसी नहीं चाहिए। फ्रेंड्स, हमारा जो इसमें नेक्स्ट कैरेक्टर है वो है अननोन मैन, जो वो ओल्ड व्यक्ति था जिसने बच्चे की हेल्प की थी। The unknown man was very kind and generous. Unknown man जो होता है वो बहुत काइंड होता है, जनरस जेनरस होता है, उदार होता है। In the crowd he was only the man who came forward to help the lost child. केवल वही एक ऐसा आदमी होता है जो भीड़ से निकल कर आता है और उस खोए हुए बच्चे की मदद करने के लिए आगे बढ़ता है। First he lifted up to the lost child in his arm. सबसे पहले जब वो बच्चे को देखता है तो वो अपने, अ, उसे आर्म्स में उठा लेता है। He ask the child about him and his parents to got to know that he had lost his parents. जब वो बच्चे से पूछता है बच्चे के बारे में, उसके माता-पिता के बारे में, तो उसे पता चलता है कि उसके माता-पिता खो गए हैं। He tried each and everything to console the lost and sobbing child. वो पूरी कोशिश करता है जो कुछ वो कर सकता है बच्चे को सांत्वना देने के लिए, अ, सुबकते हुए बच्चे के लिए, रो रहा था बच्चा। He offered every excited thing in the fair to the child which earlier he wanted to buy. वो ऑफर, वो हर चीज़ ऑफर करता है जो बच्चा पहले चाहता था। The unknown man is the symbol of humanity. जो अननोन पर्सन है वो सिंबल है मानवता का। Who is ready to help the lost child in the all aspect, all aspects. वो हर तरीके से बच्चे की मदद करना चाहता है। इसमें जो हमारा मेन हेडिंग है वो है वैल्यू पॉइंट। इस क्वेश्चन में वैल्यू पॉइंट क्या है? The child is being taken to the fair by his parents. जो बच्चा है वो मेले में ले जाया जाता है माता-पिता के द्वारा, उसे उसके माता-पिता ले जाते हैं। There are many attractions in the fair for the child like balloons. वहाँ पर बहुत सारा अट्रैक्शन दिखता है बच्चा जिनसे आकर्षित हो जाता है, जैसे कि balloons, merry go round, toys and eatable things. The child ask his parents for these thing which they refuse. बच्चा बहुत सारी चीज़ों के लिए कहता है लेकिन उसके माता-पिता उन चीज़ों को मना कर देते हैं। फ्रेंड्स, हमारा जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो है, हमारा जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो है Compare the attitude of the child before and after his separation from his parents. तुलना कीजिए कि बच्चा अपने माता पिता से बिछड़ने से पहले क्या एटीट्यूड था उसका और बिछड़ने के बाद क्या एटीट्यूड था। बच्चे फ्रेंड्स यहाँ पर जो क्वेश्चन में साइकोलॉजी दिखाई गई है कि बच्चा बच्चा क्या सोचता था पहले और बाद में बच्चा क्या सोचने लगा। The parents parents are the most lovable to a child. किसी भी बच्चे के लिए जो माता पिता होते हैं सबसे वैल्यूएबल होते हैं वो। It is of no worth how they are, इसका कोई मतलब नहीं है कि वो कैसे हैं। But they are the one who matter the most, लेकिन बस उसे ये पता होती है बच्चे को कि मेरे माता पिता सबसे अच्छे हैं। बी दे काइंड, वो काइंड भी हो सकते हैं माता पिता, स्ट्रिक्ट भी हो सकते हैं, डिसिप्लिन भी हो सकते हैं, लिबरल भी हो सकते हैं, उदार, लिबरल मीन्स उदार। But they are just valuable, बस बच्चे के लिए तो वो वैल्यूएबल होते हैं। It doesn't matter what are they. When parents are with the child, जब बच्चे के साथ पेरेंट्स होते हैं, he feel secured, safe and he has a sense of. जब बच्चे के साथ माता पिता होते हैं तो बच्चा बहुत ज़्यादा सेफ महसूस करता है और अपने आप को बहुत प्रोटेक्टिव महसूस करता है। बच्चा अपने आप को बहुत सेफ महसूस करता है। There remain there remains no fear, उसका उसे कोई डर नहीं होता है। No apprehension at all with the parents, और उसे पेरेंट्स के साथ कुछ भी डर नहीं है, उसे किसी भी चीज़ का इनसिक्योर नहीं है। Before separation from his parents, जब वो अपने पेरेंट्स से सेपरेशन नहीं होता उसे किसी भी चीज़ का डर नहीं है, वो बहुत अच्छे से है, खुश है वो। The child was very happy and excited, fascinated with what he saw in the fair, और बच्चा बहुत खुश है अपने माता पिता के साथ जब वो माता पिता से अलग नहीं होता है, चीज़ों को देखकर आकर्षित हो जाता है मेले में। And he wanted to have toy balloon, वो बहुत सारी चीज़ें चाहता है मेले में, टॉय चाहता है, बैलून्स चाहता है, sweets, flowers and a ride on the round about, और वो झूले पर झूलना चाहता है। But after separation from his parents, लेकिन जब बच्चा बिछड़ जाता है, सेपरेट हो जाता है, अपने माता पिता से अलग हो जाता है, ही वॉज पैनिक स्ट्रिकन, वो बहुत पैनिक हो जाता है, परेशान हो जाता है और डर से वो डर जाता है। And his mood change completely, और उसका जो मूड होता है वो कम्प्लीटली चेंज हो जाता है। ही स्टार्टेड क्राइंग, वो रोना शुरू कर देता है, फुल ऑफ टीयर्स, बड़े बड़े आंसू उसके बहते हैं। ऑफ what happen now, अब क्या हो गया ये, क्योंकि उसके माता पिता ही नहीं थे। When a kind hearted man offered all the things, जब दयालु व्यक्ति जो होता है वो उस बच्चे को ऑफ़र करता है सारी चीज़ों को कि मैं ये ले लो, ये ले लो। That he like, जो बच्चा पसंद करता था पहले। बट ही रिफ्यूज़ एवरीथिंग, लेकिन बच्चा अब सब चीज़ों को मना कर देता है। He only wanted his parents, अब केवल वो अपने माता पिता को चाहता था, अब उसे माता पिता चाहिए थे। एज इन देयर एब्सेंस, उनकी एब्सेंस में, माता पिता की एब्सेंस में, all thing has become useless to him. माता पिता नहीं थे तो बच्चे के लिए वो सारी चीज़ें यूजलेस थी, अब उन चीज़ों का कोई मतलब नहीं था। He did not want anything eatable, अब वो कुछ खाने की चीज़ नहीं लेना चाहता, वो कहीं पर भी इंजॉय नहीं करना चाहता। His soul demand, केवल उसकी जो आत्मा है वो सॉरी उसकी जो सोल है वो डिमांड करती है, was his parents whom he was continuously missing. अब तो वो अपने माता पिता को ही कह रहा था मुझे मेरे मम्मी पापा चाहिए, जो कंटी मतलब उसे दिखाई नहीं दे रहे थे। फ्रेंड्स, हमारा जो इसका लास्ट क्वेश्चन है, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है वो, आ, इसे भी मैं करा देती हूँ। क्वेश्चन है हमारा, write the critical analysis of the story The Lost Child written by Mulk Raj Anand. जो क्वेश्चन है, जो स्टोरी है उसे एनालाइज कीजिए, आ, Mulk Raj Anand के द्वारा जो लिखी गई है उसके बारे में बताइए। लॉस्ट चाइल्ड एक इमोशनल स्टोरी है, इसके बारे में आप क्या कह सकते हैं? The story The Lost Child is a very emotional story. Friends, बहुत ही अच्छी स्टोरी है, जब हम इसे पढ़ते हैं हम भी इमोशनल हो जाते हैं। The author Mulk Raj Anand has brought before us the busting bustling and fervent moment during the festive season in the village. जहाँ पे जो Mulk Raj, जो Mulk Raj Anand हैं वो वो त्योहारों के मौसम में एक गांव में होने वाली हलचल और उत्साह गतिविधियों को हमारे सामने रखते हैं। इस इस प्ले की। The setting is a village street, इस प्ले की जो सेटिंग हुई है वो विलेज की गली में हुई है। वेयर द सीजनल फेयर, जहाँ पर एक मेला चल रहा है। On the during spring with groves and flowering mustard field near the street. वहाँ पर एक फील्ड है जहाँ पर सरसों के फूल खिल रहे हैं, सरसों के फूलों से भरा एक खेत है, वहीं पर एक मेला चल रहा है और घोड़े पर लोग थे वहाँ पर। There were people riding on horse, व्यक्ति वहाँ पर घोड़े पर सवारी कर रहे थे। ऑन द रोड, सड़कों पर। And other sitting other sitting and being carried in the bamboo and bullock cart, bamboo थे वहाँ पर और बुलोक कार्ट्स थी वहाँ पर चल रही थी वो। With only four characters the child the child hero, जो इस प्ले में जो हीरो है वो चाइल्ड है बच्चा, his parents and unknown man. इसी में चार कैरेक्टर दिए गए हैं इस प्ले में।
Who try to console the lost and sobbing child. जो अननोन व्यक्ति होता है वो सांत्वना देने की कोशिश करता है खोए हुए बच्चे को, सुबकते हुए बच्चे को, शोबिंग सुबकते हुए बच्चे को। The author has made them immortal in our mind. जो, जो राइटर है, जो राइटर है वो हमारे दिमाग में एक अमर, अमरता बना देता है। The story The Lost Child of Mulk Raj Anand is a beautiful sample to prove the expressive power of the author to draw living characters. जो Mulk Raj Anand है वो उन्होंने एक सबसे सुंदर एग्जाम्पल दिया है, ये सैंपल रखा है हमारे सामने और साबित कर दिया है कि जो ऑथर है उनमें एक्सप्रेस करने की कितनी पावर है, क्योंकि उन्होंने जो कैरेक्टर दिखाए हैं बिल्कुल ऐसे दिखता है जैसे कि वो लिविंग कैरेक्टर हो। There are only four characters without any name. यहाँ पर इस स्टोरी में कोई भी कैरेक्टर्स का नाम नहीं दिया गया है और केवल चार ही ऐसे कैरेक्टर हैं जो इस स्टोरी में दिखाए गए हैं। द चाइल्ड द हीरो, जो बच्चा है वो हीरो है, हिज मदर उसकी माता है, उसके पिता हैं, एंड अ काइंड मैन, और एक दयालु व्यक्ति है जो उसे सांत्वना देने की कोशिश करता है। They are immortal in our mind. ये चारों जो कैरेक्टर हैं वो हमारे माइंड में एक अमरता छोड़ जाते हैं। The nature, the characters and emotions of all the four are explicit from the precise and brief description of setting. इनका हमारे जो भावनाएँ सांत्वना देने के लिए वो हमारे मन में अमर है। इनकी जो चरित्र है और भावनाएँ हैं उन घटनाओं के सटीक और संक्षिप्त विवरण से स्पष्ट है, विवरण से स्पष्ट है of the setting and the incident. As the story contains only a very few dialogue, जो स्टोरी में बहुत ही कम डायलॉग्स दिए गए हैं, with the most minimal exchange of word the author has depict all the four character effectively. जो ऑथर ने चारों कैरेक्टर का जो वर्णन किया है बहुत ही प्रभावी ढंग से किया है। The child the hero of the story is easily excited. जो बच्चा है जो कि हीरो है इस कहानी का वो बहुत एक्साइटेड है। ही इज़ इनोसेंट, वो मासूम है, and he is scared of his father. और वो जो बच्चा है वो बहुत मासूम है, वो जानता है कि उसके माता पिता उसके साथ है, वो बहुत खुश है उनकी उपस्थिति में। ही नोज, वो जानता है कि his mother tries to please him more, कि मेरी माँ मुझे अच्छे से खुश कर सकती हैं, though she is not able to. He is he is afraid of his father. वो he is afraid his father कि वो अपने उत्साह को एक चीज़ से दूसरी चीज़ में स्थानांतरित करने में सक्षम है। वो पाता है कि किसी न किसी कारण से उसे जो भी कुछ चाहिए वो नहीं मिलेगा। वह जो चाहता है उसे न पाने के लिए उसे कोई दोष नहीं करता। वो कोई वो नहीं करता है कि मुझे चाहिए ही। He is afraid yet he is not afraid of anything else in the presence of father. जब उसके माता पिता होते हैं तो वो बिल्कुल भी ये नहीं चाहता कि मुझे मिलेगी ये चीज़। As he feel secure and protect, लेकिन वो अपने माता पिता के साथ सिक्योर और प्रोटेक्ट सेव महसूस करता है। ही सो मैच्योर, वो बहुत परिपक्व है। And is able to shift his external emotional. और जो बच्चा है thing to another as he is aware, he is aware that he will not give anything whatever he want. बच्चा अच्छे से जानता है कि जो वो चाहता है उसके माता पिता उसे नहीं दिलाएंगे और वो कारण भी नहीं पूछता है। He does not have any grudge for not getting, उसे नहीं मिला उसके लिए वो कोई दुखी भी नहीं होता है। ही प्रूफ्स, वो प्रूव कर देता है कि to be child at his age his cries and sob when he missed his, और उसने साबित कर दिया है कि जब उसके माता पिता नहीं होते हैं कि वो चिल्लाता है, रोता है, सुबकता है जब उसके माता पिता मिस हो जाते हैं। फ्रेंड्स, अगर मेरी वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बताइएगा और मैं आगे भी जो और चैप्टर्स हैं उनकी वीडियो आपके लिए लेकर आऊँगी। अगर आप मेरी वीडियो में कमेंट में मुझे बताएंगे कि वीडियो आपको कैसी लगी। Thank you for watching.